जय हिंद दोस्तों, Master ji info चैनल पर आप सबों का स्वागत है दोस्तों। आज हम लोग देखने वाले हैं ghatnachkra बिहार सचिवालय की जो सुपर बुक है दोस्तों, उसका प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन आज हम लोग देखने वाले हैं। इससे पहले ghatnachkra बिहार सचिवालय के लिए सेट नंबर वन से लेकर आठ तक अपलोड कर दिया गया है दोस्तों। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, जल्दी से देख लें, क्योंकि बिहार सचिवालय का एग्जाम में शेष पाँच से छः दिन का ही समय बचा है। तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस पर ध्यान देते हैं दोस्तों, उतना ज़्यादा आपको प्रश्न आपको एग्जाम में याद रहने वाले हैं। पहला प्रश्न है, 24 मई 2022 को विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान है दोस्तों? तो जो 2022 में प्रकाशित हुआ यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान है चौवनवा। चौवनवा भारत का स्थान कौन सा है? चौवनवा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, तेईस मई 2022 को तत्कालिक राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली का नया उपराज्यपाल नियुक्त किया है? तो दिल्ली का नया उपराज्यपाल जो नियुक्त किया गया है दोस्तों, विनय कुमार सक्सेना को। वर्तमान में दिल्ली के नए उपराज्यपाल हैं विनय कुमार सक्सेना और दिल्ली के मुख्यमंत्री है अरविंद केजरीवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, मई 2022 में टाइम मैगजीन द्वारा वर्ष 2022 में 100 सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची में जारी की गई। इस सूची में किस भारतीय को शामिल नहीं किया गया है दोस्तों? तो ये जो 100 सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची जारी की गई है टाइम मैगजीन द्वारा 2022 में, तो इसमें किस भारतीय को शामिल नहीं किया गया, ये प्रश्न पूछा जा रहा है दोस्तों। तो इसमें जो है नरेंद्र मोदी जी को शामिल नहीं किया गया है। काफ़ी जो है भद्दी बात है दोस्तों कि नरेंद्र मोदी जी को शामिल 100 प्रभावशाली व्यक्तियों में नहीं किया गया है। इस बार 2022 में टाइम मैगजीन जो 100 व्यक्तियों की प्रभावशाली सूची जारी की गई है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 9 से 20 मई 2022 को मध्य United Nation Convention to Combat Desertification की पंद्रहवीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की बैठक कहाँ हुई? तो पंद्रहवीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि पंद्रहवीं सीओपी की बैठक कहाँ हुई दोस्तों? तो इसका जो सही आंसर होने वाला है आबिदजान में पंद्रहवीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि सीओपी बैठक पंद्रहवीं आबिदजान में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अप्रैल 2022 में कौन सा खिलाड़ी आईपीएल में सबसे अधिक बार शून्य पर आउट होने वाला ओवरसीज खिलाड़ी बन गया है? तो सबसे अधिक बार शून्य पर आउट होने वाला आईपीएल का कौन सा खिलाड़ी हो जाएगा दोस्तों? तो इस खिलाड़ी का नाम होने वाला है, इस खिलाड़ी का नाम हो जाएगा ग्लेन मैक्सवेल। ग्लेन मैक्सवेल जो है दोस्तों आईपीएल में सबसे अधिक बार शून्य पर आउट होने वाला ओवरसीज खिलाड़ी बन गया है। नेक्स्ट है, अप्रैल 2022 में संपन्न महिला टेनिस प्रतियोगिता में T E B N P Paribas tennis championship 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो महिला एकल का खिताब जीता है अनास्तेसिया पोटापोवा ने, अनास्तेसिया पोटापोवा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 41, 42 नंबर प्रश्न, 9 फरवरी 2022 को किसे प्रतिष्ठित अमेरिकी मैगजीन टाइग द्वारा किड ऑफ the year 2021 चुना गया? तो किड ऑफ the year 2021 के लिए चुना गया है ओरियन जीन को। ओरियन जीन को किड ऑफ the year 2021 के लिए चुना गया है 9 फरवरी 2022 को। नेक्स्ट है, मार्च 2022 में किस राज्य की विधानसभा देश की पहली पूर्णतः पेपरलेस विधानसभा बन गई? तो पूर्णतः पेपरलेस विधानसभा की बात कर रहा है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर सी नागालैंड जो है दोस्तों पूर्ण रूप से यानी कि पूर्णतः पेपरलेस विधानसभा बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, वरुण 2022 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो वरुण 2022 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करना है। पहला है कि यह भारत और फ्रांस के नौसैनिक के बीच एक द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास है। जी हाँ दोस्तों, वरुण 2022 जो आयोजन होता है वह भारत और फ्रांस के बीच नौसैनिक युद्ध अभ्यास है। दूसरा है, इसे के 20वें संस्करण का आयोजन 30 मार्च से 3 अप्रैल 2022 के बीच अरब सागर में आयोजित हुआ। तो दोनों कथन यहाँ पर दोस्तों सही होने वाला है। तीसरा, इस अभ्यास की शुरुआत उन्नीस सौ छियानवे में बिल्कुल यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो इसका जो आंसर है कौन सा कथन सही है, तो एक और दो कथन सही होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, वर्तमान में कौन पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं? तो वर्तमान में पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल हैं। न्यायमूर्ति संजय करोल पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। काफी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न हो जाता है। नेक्स्ट है, बिहार के किस स्थान पर भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के 1922 के अधिवेशन हुए थे? तो 1922 में भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के अधिवेशन के बारे में पूछ रहा है दोस्तों, तो ये अधिवेशन गया में हुआ था। बिहार के गया में 1922 में भारत राष्ट्र कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। नेक्स्ट है, केसरिया बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है दोस्तों? तो केसरिया जो बौद्ध स्तूप है ये पूर्वी चंपारण में है। केसरिया बौद्ध स्तूप पूर्वी चंपारण में है। नेक्स्ट है, जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर का निर्माण कहाँ हुआ था? तो जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर स्वामी का निर्माण हुआ था पावापुरी में। यानी कि मृत्यु के बारे में पूछ रहा है दोस्तों कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी की जो मृत्यु हुई थी पावापुरी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बिहार प्रांत किसान सभा का गठन कब हुआ था? तो बिहार प्रांत किसान सभा का जो गठन है दोस्तों यह उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। नेक्स्ट है, बिहार का तराई प्रदेश विस्तृत है। तो बिहार का जो तराई प्रदेश है यह भारत और नेपाल सीमा के समांतर है। बिहार का जो तराई प्रदेश विस्तृत है भारत और नेपाल सीमा के समांतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से दोस्तों यहाँ पूछा जा रहा है कि सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो पश्चिमी चंपारण सबसे बड़ा जिला हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार का मक्का उत्पादन में अग्रणी जिला कौन सा है? बिहार का मक्का उत्पादन में अग्रणी जिला कटिहार जिला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 53 नंबर प्रश्न। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
बिहार बजट 2022-23 के लिए राजकोषीय घाटा का लक्ष्य कितना रखा गया है दोस्तों? तो राजकोषीय घाटा का लक्ष्य यहाँ तीन पॉइंट चार सात रखा गया है। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी के जनक कौन है? तो आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी के जनक जोसेफ लिस्टर हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा रोगी बैक्टीरिया से होता है? यानी कि कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है दोस्तों? तो यहाँ जो तपेदिक है दोस्तों, टीबी जो है यह बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। नेक्स्ट है, खजुराहो मंदिर वास्तुकला के किस प्रकार से उजागर करता है? तो खजुराहो जो मंदिर है दोस्तों, यह वास्तुकला को नागर शैली का उजागर करता है। तो खजुराहो मंदिर नागर शैली में निर्मित है दोस्तों, ये भी हम लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध तिरु तिरुमाला मंदिर, प्रसिद्ध तिरुमाला मंदिर किस पहाड़ी पर स्थित है? तो प्रसिद्ध तिरुमाला जो मंदिर है दोस्तों, यह वेंकटद्री पहाड़ी पर स्थित है। नेक्स्ट है, लोकसभा के संदर्भ में सदन का नेता कौन होता है? तो लोकसभा के संदर्भ में सदन के नेता प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री द्वारा नामित मंत्री होता है। लोकसभा में सदन का नेता प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री द्वारा नामित मंत्री होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में कंठ को क्या कहा जाता है दोस्तों? तो मानव शरीर में कंठ को कहा जाता है वॉइस बॉक्स। वॉइस बॉक्स कहा जाता है कंठ को। मानव शरीर में कंठ को वॉइस बॉक्स कहते हैं। नेक्स्ट है, मधुबनी कला क्या है? तो मधुबनी कला के बारे में पूछ रहा है दोस्तों, तो मधुबनी कला बिहार में प्रचलित एक लोक कला है। मधुबनी कला बिहार में प्रचलित एक लोक कला है। नेक्स्ट है, हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया? तो हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण 1532 में किया। नेक्स्ट है, किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि की थी? तो पुरंदर की संधि किसके बीच हुआ था दोस्तों? तो पुरंदर की संधि शिवाजी और जयसिंह के बीच सोलह सौ पैंसठ में हुआ था। पुरंदर की संधि शिवाजी और जयसिंह के बीच सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य के संस्थापक थे? तो हैद-, स्वतंत्र हैदराबाद के संस्थापक के बारे में यहाँ पूछ रहा है दोस्तों, तो स्वतंत्र हैदराबाद के संस्थापक चिनकिलीच खां थे। स्वतंत्र हैदराबाद के संस्थापक चिनकिलीच खां थे। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश से लिया गया है? तो समवर्ती सूची जो लिया गया है यह ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। भारतीय संविधान में तीन सूची का विषय है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। एक और है सूची दोस्तों, अवशिष्ट सूची। नेक्स्ट है 65 नंबर प्रश्न, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसी अनुसूची जो है दल बदल का विरोधी के विषय में प्रावधान है दोस्तों? तो दसवीं अनुसूची में दल बदल का प्रावधान है। दसवीं अनुसूची में दल बदल का प-, ये दल बदल के बारे में चर्चा है। वहीं आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है, तो ये भी हमें याद रखना है। नेक्स्ट है, भारत संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो बयालीसवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा समाजवादी पंथ निरपेक्ष राष्ट्रीय अखंडता शब्द जोड़ा गया। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व सूचना देनी पड़ती है? तो भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम चौदह दिन पूर्व उसे उन्हें जो है सूचना देनी पड़ती है। नेक्स्ट है, लोकसभा के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो लोकसभा के प्रथम महिला अध्यक्ष मीरा कुमार थी। लोकसभा के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी दोस्तों? तो लोकसभा के प्रथम महिला अध्यक्ष मीरा कुमार थी, ये भी बिहार से थी। नेक्स्ट है, हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है तो वह बनाता है। तो हीलियम परमाणु जब जो हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है दोस्तों तो तब वह बनाता है। तो हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है तो वो बनाता है, क्या बनाता है? तो धनात्मक हीलियम आयन। क्या बनाता है? धनात्मक हीलियम आयन बनाता है। जब हीलियम परमाणु इलेक्ट्रॉन खोता है तो वह धनात्मक होने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सेवेंटी नंबर प्रश्न, दो या दो से अधिक तत्वों को एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ क्या कहलाता है दोस्तों? तो सेवेंटी का जो यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है यौगिक बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सेवेंटी वन नंबर प्रश्न, शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप है दोस्तों? तो शुष्क जो बर्फ है वो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का रूप है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का रूप क्या है? तो शुष्क बर्फ है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसका संबंध सफेद नमक से है जो शुष्क मौसम के दौरान कुछ क्षेत्रों के भूमि को आच्छादित करता है? तो ये किसके बारे में बोल रहा है दोस्तों? तो ये रेह के बारे में बोल रहा है। नेक्स्ट है, मानचित्र बनाने का विज्ञान का क्या कहलाता है? तो मानचित्र बनाने का विज्ञान कार्टोग्राफी कहलाता है। मानचित्र बनाने का विज्ञान कार्टोग्राफी कहलाता है। नेक्स्ट है, हिमालयी पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? तो हिमालयी पर्वत जो श्रृंखला है दोस्तों ये वलित पर्वत का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 75 नंबर प्रश्न, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो वह, कोई साइकिल सवार जब मोड़ पर वह घूमता है तो जो है दोस्तों वह भीतर की ओर झुकता है, तो वह भीतर की ओर झुकता है। नेक्स्ट है, वॉशिंग मशीन का कार्य प्रणाली निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है दोस्तों? तो वॉशिंग मशीन का जो कार्य प्रणाली है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करता है। अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर वॉशिंग मशीन और दूध से क्रीम निकालने वाली मशीन कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या है? तो काफ़ी धुंधला ये पीडीएफ आ गया है, तो मैं प्रश्न बोलने का प्रयास करूंगा, आप अच्छा से सुन के उसका आंसर दीजिएगा। जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या है दोस्तों? तो जड़त्व आघूर्ण का यहाँ जो मात्रक होने वाला है वो किलोग्राम मीटर स्क्वायर, किलोग्राम प्रति मीटर स्क्वायर जड़त्व आघूर्ण का मात्रक हो जाएगा, kilogram metre square. Next question की बात करें, ये प्रश्न जो है दोस्तों नहीं साफ आ रहा है, तो ये नीचे वाला 79 नंबर प्रश्न को देखते हैं। टिबिया फिबुआ नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो टिबिया फिबुआ नामक जो हड्डी होती है दोस्तों वो टांग में पाई जाती है। टिबिया फिबुआ नामक हड्डी टांग में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हम एक मिनट में डैश बार सांस लेते हैं, तो हम एक मिनट में 16 से 18 बार सांस लेते हैं।
निम्नलिखित में कौन सा विटामिन यकृत में संचित किया जाता है? तो कौन सा विटामिन होता है दोस्तों? तो विटामिन ए जो है यकृत में संचित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु क्या है? तो तरल अवस्था में पाई जाने वाली जो अधातु है वो ब्रोमीन है। तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? तो ब्रोमीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एथिल अल्कोहल का आइसोमर है। तो एथिल जो अल्कोहल दो, है दोस्तों, इसका आइसोमर डाइमेथिल ईथर है। नेक्स्ट है, फेन प्लवन प्रक्रम का प्रयोग किसके धातुकर्म के लिए किया जाता है? तो फेन प्लवन प्रक्रम का जो प्रयोग है, होता है दोस्तों, यह सल्फाइड अयस्क के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है दोस्तों? तो कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त जो गैस है वो है रेडॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कहा जाता है कि ताजमहल मार्बल कैंसर से ग्रस्त है, यह मार्बल कैंसर क्या है? ताजमहल जो है दोस्तों मार्बल कैंसर से ग्रस्त है, तो मार्बल कैंसर यह क्या है, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो मार्बल कैंसर अम्ल वर्षा है जो अम्ल मार्बल को क्षरण करती है। अम्ल वर्षा जो S O two N O two के कारण होता है, जिससे ताजमहल का मार्बल जो है खराब हो रहा है, इसलिए मार्बल कैंसर कहते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा विटामिन की कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं जमता है? तो ये कौन से विटामिन के कारण रक्त का थक्का दोस्तों नहीं जमता है? तो 87 का जो यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है दोस्तों, विटामिन के के कारण रक्त का थक्का नहीं जमता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, टार्टेरिक अम्ल में नहीं पाया जाता है। टार्टेरिक अम्ल किसमें नहीं पाया जाता, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो टार्टेरिक जो अम्ल है दोस्तों यह पालक में नहीं पाया जाता है, पालक में लोहे की मात्रा पाई जाती है। नेक्स्ट है, स्तनधारियों में ऑक्सीजन युक्त रक्त डैश से हृदय में प्रवेश करता है। तो स्तनधारियों में जो ऑक्सीजन युक्त रक्त होता है दोस्तों, यह जो है स्तनधारियों में डैश ऑक्सीजन युक्त रक्त जो है दोस्तों यह बाएं अलिंद से हृदय में प्रवेश करता है। स्तनधारियों में ऑक्सीजन युक्त रक्त बाएं अलिंद से हृदय में प्रवेश करता है। नेक्स्ट है 19 नंबर प्रश्न। 19 नंबर प्रश्न है, मिलिंद पन्नो क्या है? मिलिंद पन्नो क्या है दोस्तों? तो मिलिंद पन्नो के बारे में प्रश्न है कि मिलिंद पन्नो जो है एक बौद्ध ग्रंथ है। मिलिंद पन्नो जो है एक बौद्ध ग्रंथ है। नेक्स्ट है, चरक के राज चिकित्सक कौन थे? तो चरक किसके राज चिकित्सक थे, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। चरक जो थे दोस्तों यह कनिष्क के राज चिकित्सक थे। चरक जो है कनिष्क के राज चिकित्सक थे। यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो यात्री इब्न बतूता मोरक्को से आया था और यह मोहम्मद बिन तुगलक यानी कि एमबीटी के शासनकाल में आया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने इब्न बतूता को दिल्ली का काजी भी नियुक्त किया था। नेक्स्ट है, राज्यपाल को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो राज्यपाल को उसकी पद की जो शपथ है दोस्तों वो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिलाई जाती है। राज्यपाल को पद की शपथ उसके उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिलाई जाती है। वहीं राज्यपाल अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, न्यूमेरिकल प्रश्न है दोस्तों, यदि 100 वाट का एक बल्ब प्रतिदिन 5 घंटे जलाया जाए तो 30 दिन में 50 प्रति यूनिट के हिसाब से कितना खर्च होगा? तो सभी को गुना कर देंगे दोस्तों, 100 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 30 डेज मल्टीप्लाई 50 पैसे यानी कि 1/2, बटे एक हज़ार से भाग दे देंगे। तो इस तरह से अगर हम लोग सॉल्व करते हैं दोस्तों तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सात पॉइंट पचास रुपये इसका आंसर होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एक फैराडे बराबर कितना होता है दोस्तों? तो एक जो फैराडे है, एक फैराडे बराबर एक कुलाम या एक वोल्ट होता है। एक कुलाम बटे एक वोल्ट एक फैराडे बराबर होता है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है दोस्तों? तो इलेक्ट्रॉन जो वोल्ट है यह इकाई है ऊर्जा की, इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा की इकाई है। नेक्स्ट है, an an inquiry into the nature causes of the wealth of the nation, यानी कि आधा हम लोग याद करते हैं तो वेल्थ ऑफ the nation नामक पुस्तक किसकी लिखी है दोस्तों? तो एडम स्मिथ की पुस्तक है, जो कि अर्थशास्त्र के जनक जाने जाते हैं। अर्थशास्त्र के जनक एडम स्मिथ को कहते हैं, उन्होंने लिखा है wealth of the nation. Next question की बात करें, ब्याज की दर और उपभोग के स्तर के बीच संबंध पर सबसे पहले किसने कल्पना दी? तो ब्याज की दर और उपभोग के स्तर पर सबसे पहले किसने संकल्पना दी दोस्तों? तो यह सबसे पहले संकल्पना मिल्टन फ्रीडमैन ने दिया। नेक्स्ट है, किस अर्थशास्त्री ने अवसर लागत का सिद्धांत दिया? तो अवसर लागत का सिद्धांत गॉटफ्रीड हेबरलर ने दिया। गॉटफ्रीड हेबरलर ने जो है दोस्तों अवसर लागत का सिद्धांत दिया। नेक्स्ट है 100 नंबर प्रश्न, प्रोफेसर मिल्टन फ्रीडमैन किसके लीडर थे? प्रोफेसर मिल्टन फ्रीडमैन किसके लीडर थे दोस्तों? तो यह लीडर थे शिकागो स्कूल थे। Professor Milton Friedman Chicago school के लीडर थे। नेक्स्ट है, जीएसटी परिषद में कितने सदस्य होते हैं? तो जीएसटी परिषद में दोस्तों सदस्यों की संख्या की बात करें तो जीएसटी परिषद में सदस्यों की संख्या 33 होती है। जीएसटी परिषद में सदस्यों की संख्या 33 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, दृश्य निर्यात और दृश्य आयात, दृश्य दृश्य निर्यात और दृश्य आयात के बीच क्या अंतर है दोस्तों? ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो दृश्य आयात और दृश्य निर्यात के बीच व्यापार शेष का अंतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रतिवर्ष इनके द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो भारत का जो आर्थिक सर्वेक्षण है दोस्तों यह किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? सीएसओ द्वारा, केंद्र सांख्यिकी संगठन द्वारा भारत का प्रतिवर्ष आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पेश किया जाता है, जारी किया जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष की अवधि क्या है दोस्तों? तो भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष की अवधि है जुलाई से जून। जुलाई से जून जो है दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम किस वर्ष पहली बार स्वीकृत हुआ? तो भारत में प्रथम बार न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 में पारित हुआ। भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 में पहली बार स्वीकृत किया गया, पारित किया गया। तो अभी हम लोगों ने देखा ghatnachkra, जो कि बिहार सचिवालय के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों, उसका सेट नंबर 9 अभी हम लोगों ने देखा। इससे पहले प्रैक्टिस सेट 1 से लेकर 8 तक अपलोड कर दिया गया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है दोस्तों, जल्दी से उस सारे वीडियो को देख लीजिएगा, क्योंकि बिहार सचिवालय के एग्जाम में 5 से 6 दिन का शेष समय बचा है। तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस पर ध्यान दीजिएगा उतना ज़्यादा आपके लिए बेहतर है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।